Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ office makeup look with three different hair style. तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। सो, मेकअप करने से पहले मैंने अच्छी तरह से अपने फेस वॉश से अपने फेस को क्लींस कर लिया है और टोनिंग भी कर ली है। अब मैं लगा रही हूँ लोटस का मॉइस्चराइजिंग क्रीम जो मेरी फेवरेट है। तो यहाँ पे मैं आ, सबसे पहले लोटस की मॉइस्चराइजिंग क्रीम लगा रही हूँ। आप कोई भी अपने अकॉर्डिंग मॉइस्चराइजिंग क्रीम चुन सकते हैं जो भी आपकी स्किन को सूटेबल हो। उसके बाद मैं यहाँ लगा रही हूँ पतंजलि का एलोवेरा जेल। यह बहुत ही अच्छा प्राइमर है फ्रेंड्स, मैं कोई दूसरा प्राइमर नहीं लगाती हूँ बल्कि एलोवेरा जेल ही एज ए प्राइमर यूज़ करती हूँ। प्राइमर लगाने से हमारी स्किन काफ़ी हाइड्रेटिंग रहती है और मेकअप भी लॉन्ग लास्टिंग बनता है, तो प्राइमर ज़रूर अप्लाई कीजिए बिफोर मेकअप। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैं लगा रही हूँ NY Bae का कलर करेक्टर, क्योंकि फ्रेंड्स मेरे थोड़े बहुत डार्क सर्कल्स हैं, तो इसी वजह से अगर आपके कोई डार्क सर्कल्स हैं या फिर कोई निशान है तो आप आ, सबसे पहले ऑरेंज कलर करेक्टर या ग्रीन कलर करेक्टर ज़रूर लगाइए। तो यहाँ पे मैं अच्छी तरह से यह लगा रही हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ लगा रही हूँ फ्रेंड्स कंसीलर। कंसीलर मैं आ, अपनी फिंगर से ही लगाऊंगी, तो आप देख सकते हैं इसी तरह से आपने लगाना है, जैसे यहाँ मैं मेकअप कर रही हूँ उसी तरह से आपने करना है। आप देख सकते हैं डिफरेंस। और आपने आ, यह कंसीलर अपनी आइज़ के ऊपर भी लगाना है ताकि आपकी जो आई शेडो है वो लॉन्ग लास्टिंग बने। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने वेट स्पॉन्ज लिया है, उससे मैं इसे डैब डैब कर रही हूँ। और उसके बाद मैं यहाँ ले रही हूँ कवर अप का फाउंडेशन बेस, तो यह मैं वेट स्पॉन्ज पे ही लिया है और इसे भी मैं डैब डैब करके ही लगा रही हूँ। यह काफ़ी अच्छा बेस है फ्रेंड्स, आपके डेली पर्पज़ के लिए काफ़ी लाइट वेट फाउंडेशन है, बहुत ही सूटेबल है फ्रेंड्स और हर स्किन टाइप के लिए काफ़ी अच्छा है। इसमें शेड्स आपको नहीं मिलेंगे बट आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा है फेयर स्किन के लिए। तो यहाँ पे मैं ड्रीमी आई शेडो लगा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं फ्लैट ब्रश ले रही हूँ, उससे वाइट आई शेडो लगा रही हूँ, क्योंकि मैं ऑफिस मेकअप कर रही हूँ, नॉर्मल मेकअप कर रही हूँ, तो मैं वाइट आई शेडो यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे मैं लगा रही हूँ हाइलाइटर स्विस ब्यूटी का अपनी अपर आईब्रो को और अपने आइज़ के इनर वी एरिया को हाईलाइट करने के लिए। और अब इसके बाद मैं टीन्स का काजल ले रही हूँ। तो काजल आपने इस तरह से लेना है, आप आईलाइनर भी ले सकते हैं। यहाँ मैंने काजल लिया है और काजल आपने इस तरह से लगाने के बाद ब्रश की मदद से आपने थोड़ा सा इसे स्प्रेड करना है। और उसके बाद मैं यहाँ लगा रही हूँ क्यूमिडी की ब्लशर पैलेट से ब्लशर।
ब्लशर मैं थोड़ा सा ज़्यादा ही लगा रही हूँ। यह आपके चीक्स को काफ़ी ब्राइटन अप करता है। और उसके बाद यहाँ मैं मैट मी की लिपस्टिक लगा रही हूँ। तो चलिए मेकअप तो हो गया, अब मैं आपको थ्री hairstyles भी बता देती हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास फ़र्स्ट hairstyle है ब्रेड। तो यहाँ पे मैंने अपने आगे की हेयर्स को अच्छी तरह से आप देख सकते हैं पीछे टाई कर लिया है। और उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैं ब्रेड बना रही हूँ। यहाँ पे मैं फ्रेंच ब्रेड बना रही हूँ, जिसमें आपने टू पोर्शन लेने हैं। लेफ़्ट को राइट साइड ले जाना है और राइट को लेफ़्ट साइड ले जाना है, बस आपने इतना ही करना है। और यहाँ पे हमारी हेयर स्टाइल रेडी हो जाएगी। तो यह रेडी हो गई है हमारी फ्रेंच ब्रेड हेयर स्टाइल। आपको कैसा लगा यह लुक मुझे कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। सो, अब बात कर लेते हैं सेकंड हेयर स्टाइल की, जिसमें मैं पोनी टेल बनाने लगी हूँ। तो फ्रेंड्स पोनी टेल बनाने के लिए आप किसी भी तरह का आगे से अपने हेयर स्टाइल चुन सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने आगे से पफ बनाया है, उसमें छोटा सा क्लचर लगा लिया है और बाकी के आ, अपने हेयर्स को मैंने टाई कर लिया है एक हेयर बैंड से, आप देख सकते हैं। यह भी काफ़ी अच्छा हेयर स्टाइल लगता है, बहुत ही simple और सोबर, बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। इसमें भी आपका ऑफिस makeup look काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। सो, अब बात कर लेते हैं हमारी थर्ड हेयर स्टाइल की। थर्ड हेयर स्टाइल में भी फ्रेंड्स मैं आगे से पफ बना के रखूँगी और बाकी हेयर्स को मैं आ, टाई कर लूँगी जुड़े हेयर स्टाइल में। तो फ्रेंड्स क्योंकि बहुत गर्मी होती है, हम आ, कई बार पोनी टेल वगैरह नहीं बना पाते हैं, इसलिए जूड़ा हेयर स्टाइल बहुत ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं लोग। तो इसी तरह से मैंने यहाँ पे ये सिर्फ टू बॉबी पिन से ही मैंने अपने जूड़े को बनाया है। सो, यह जूड़ा बहुत सा टाइम तक बना रहता है, बिल्कुल भी नहीं खुलता है, तो काफ़ी ईज़िली बन जाता है।